हे एवरीवन, मेरा नाम है Saurabh और गाइस आज की इस वीडियो के अंदर मैं आपके साथ शेयर कर रहा हूँ अपना back workout. ये back workout बेसिकली मैं स्ट्रेंथ गेन करने के लिए और मसल गेन करने के लिए कर रहा हूँ और इस back workout में बहुत सारी ऐसी एक्सरसाइज होंगी जो कि कंपाउंड लिफ्ट्स होंगी। मगर गाइस वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं करा है तो मेक श्योर आप मेरा चैनल को सब्सक्राइब करो। और गाइस अगर आपको मेरे से मील प्लान और डाइट प्लान बनवाने हो तो आप मुझे रीच कर सकते हो saurabhvatspersonaltraining@gmail.com पे। सभी के लिंक्स आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे। सबसे पहली एक्सरसाइज गाइस इस वर्कआउट के अंदर हम परफॉर्म कर रहे हैं pullups. Pullups एक फंडामेंटल एक्सरसाइज है बैक के मसल्स के लिए। अगर आपसे pullups नहीं होते हैं तो आप pullups की वेरिएशंस कर सकते हैं, जैसे कि असिस्टेड मशीन्स को यूज़ कर सकते हैं या फिर रेजिस्टेंस बैंड्स को यूज़ कर सकते हैं जिससे आप pullups कर पाओ। मगर आपको मेक श्योर करना है कि आपको pullups ज़रूर करना है। बहुत से लोग क्या करते हैं कि मशीन्स पे सीधा चले जाते हैं और pullups को अवॉइड करते हैं। गाइस pullups एक फंडामेंटल एक्सरसाइज है बैक मसल्स को ग्रो करने के लिए और ये कंपाउंड लिफ्ट्स के अंदर भी आती है, तो इसलिए pullups करना बहुत ज़रूरी है। और गाइस लुक, मैं आपके साथ हर क्लिप में सेट्स और रेप्स डिस्कस नहीं करूंगा, वो आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाके देख सकते हो कि मैं हर एक्सरसाइज के हर सेट में कितने सेट्स और कितने रेप्स लगाता हूँ। तो गाइस सबसे पहली एक्सरसाइज जो मैं इस वर्कआउट के अंदर परफॉर्म कर रहा हूँ वो है pullups. सेकंड एक्सरसाइज इस वर्कआउट के अंदर मैं परफॉर्म कर रहा हूँ गाइस deadlift. Deadlift एक बहुत ही अच्छी एक्सरसाइज है आपकी स्ट्रेंथ इंक्रीज करने के लिए, साथ के साथ आपके ओवरऑल बैक को इंक्रीज करने के लिए। गाइस लोग काफ़ी लोग deadlift अवॉइड करते हैं, ज़्यादातर इसलिए करते हैं क्योंकि उनको ढंग की फॉर्म के साथ deadlift करना नहीं आता। या फिर दूसरी चीज़ क्या करते हैं लोग, deadlift में हैवी वेट्स, ज़्यादा से ज़्यादा वेट मारने की कोशिश करते हैं। गाइस दोनों ही गलत तरीके हैं। सबसे पहले deadlift करने के लिए आपको प्रॉपर फॉर्म सीखनी है। प्रॉपर फॉर्म सीखने के लिए आप यूट्यूब पे या किसी से भी डिस्कस कर सकते हो, अपने जिम ट्रेनर से बात कर सकते हो। दूसरी चीज़, deadlift में आपको ग्रेजुअली इंक्रीज़ करना है। आपको ये ध्यान में नहीं रखना कि आपको ज़्यादा से ज़्यादा लिफ्ट करना है। अगर आपका गोल है स्ट्रेंथ और मसल गेन करने का तो कम से कम आपको फाइव टू एट रेप्स हर सेट्स में निकालने चाहिए। तो गाइस दूसरी एक्सरसाइज जो मैं परफॉर्म कर रहा हूँ वो है conventional deadlift. Third exercise basically मैं एक सुपर सेट ले रहा हूँ। मैं इसमें क्लोज ग्रिप pullups का और साथ के साथ hyperextension का एक सुपर सेट ले रहा हूँ। और सुपर सेट मैं इसलिए ले रहा हूँ ताकि मैं इंटेंसिटी बढ़ा सकूँ। लुक गाइस, मैंने pullups कर चुका हूँ और साथ के साथ मैं हैवी डेडलिफ्ट्स ले चुका हूँ, तो इसके बाद मैं इंटेंसिटी या वेट्स के थ्रू नहीं बढ़ा सकता, इसलिए मैं सुपर सेट्स को इंक्लूड कर रहा हूँ। आपको ध्यान में रखना होगा कि हमेशा हर एक्सरसाइज में आप इंटेंसिटी बढ़ाने के लिए बस वेट इंक्रीज नहीं करोगे। उसको इंटेंसिटी इंक्रीज करने के लिए आपको super sets, giant sets, cluster sets ऐसी चीज़ों को इंक्लूड करना पड़ेगा जिससे इंटेंसिटी बढ़ सके। तो गाइस इस वजह से मैं, मैं क्लोज ग्रिप pullups लगा रहा हूँ और साथ के साथ bodyweight hyperextension कर रहा हूँ लोअर बैक के लिए, जिससे मेरी इंटेंसिटी बढ़ सके और मसल ज़्यादा से ज़्यादा इंगेज हो सके।
फिफ्थ एक्सरसाइज गाइस परफॉर्म कर रहा हूँ मैं इस वर्कआउट के अंदर श्रग्स। श्रग्स में परफॉर्म कर रहा हूँ बेसिकली डंबल श्रग्स, और श्रग्स को मैं back workout में इसलिए ले रहा हूँ क्योंकि ये एक पुलिंग मूवमेंट है। ज़्यादातर लोग इसे शोल्डर वर्कआउट के साथ इंक्लूड करते हैं, आप उसमें भी इंक्लूड कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है, मगर मैं इसको बैक में इसलिए इंक्लूड करता हूँ क्योंकि सारे पुल मसल्स मैं एक साथ ही इंक्लूड कर लेता हूँ। तो इसलिए गाइस डंबल श्रग्स के साथ आपको एक चीज़ ध्यान में रखनी है कि जब भी आप श्रग करोगे आपको यहाँ होल्ड करना है और फिर स्लो रिलीज़ करना है। काफ़ी लोग बस इस मूवमेंट को ऐसे up down up down up down करते हैं, जिससे उसका मस, उनका मसल प्रॉपर तरीके से एंगेज नहीं हो पाता। तो गाइस इसलिए श्रग करने के लिए आपको इसको पूरी तरीके से एंगेज करना है, तभी ये डेवलप होगा। जो कि नेचुरल एथलीट्स हैं या जो कि नेचुरल बॉडी बिल्डिंग कर रहे हैं, उनको ट्रैप्स ग्रो करने में बहुत डिफिकल्टी होती है और वो ज़्यादातर क्या करते हैं, हैवी लिफ्ट्स करने की कोशिश करते हैं। वो आपको बिल्कुल हेल्प नहीं करेंगी। आपको हमेशा क्या ध्यान में रखना है कि मसल को एंगेज करने के लिए आपको उसे होल्ड करना है, फिर स्लो रिलीज़ करना है। गाइज लास्ट एक्सरसाइज इस वर्कआउट के अंदर मैं परफॉर्म कर रहा हूँ face pulls. Face pulls आपकी अपर बैक को टारगेट करती है और काफ़ी लोग हमेशा back workout के अंदर लैट्स पे फोकस करते हैं और अपर बैक को निगलेक्ट कर देते हैं। गाइज अपर बैक बहुत ही ज़रूरी मसल है अगर आप अपनी बैक का एक प्रॉपर लुक चाहते हो तो, क्योंकि अपर बैक ही आपके टोर्सो को वाइड दिखाने में आपकी हेल्प करेगा। तो गाइस इसलिए मैं अपर बैक को कभी निगलेक्ट नहीं करता, मैं हमेशा face pulls ज़रूर अपने back workout के अंदर इंक्लूड करता हूँ। और इसमें आपको कोशिश करनी है कि आपको अपनी बॉडी को स्टेबल रखना है और पुल करने के लिए आपको बस अपने एल्बोज़ का यूज़ करना है और आपको हमेशा कोशिश करना है कि आप जो केबल अटैचमेंट यूज़ करोगे उसको चिन से टच करवाना है, जिससे आपके बैक मसल प्रॉपर तरीके से एंगेज हो पाए। तो गाइस बेसिकली ये सारी एक्सरसाइजेज मैं परफॉर्म करता हूँ अपने back workout में और इन एक्सरसाइज से मेरी स्ट्रेंथ और मसल दोनों ही गेन हो रहे हैं। आई होप गाइस आज की वीडियो आपको पसंद आई होगी and guys see you in the next video and best of luck.